हेलो फ्रेंड्स, वेलकम है आप सबका मेरे यूट्यूब Pooja Jadon चैनल पर। आज मैं आप लोग के साथ में शेयर करने वाली हूँ लंच बैग कैसे बनाएँ, tiffin bag बहुत इजी तरीके से बनाना बताऊंगी, बहुत इजी तरीके से। और प्लीज़ हाँ, अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा प्लीज़। तो देखिए यहाँ पर को मैंने यहाँ पर इसे सिल करके और इसे इस तरीके से कट करके रेडी करके रखा हुआ है। यहाँ पे मैंने आटे की बोरियाँ ली हुई थी और साइड में दोनों तरफ मैंने यहाँ पे कपड़े को सिल करके इस तरीके से रेडी किया हुआ है। ये देखिए इस तरीके से। और इसकी लेंथ ली है मैंने सोलह इंच। आप अपने टिफ़िन के नाप ले, उसके बाद में इस तरीके से बना करके रेडी कीजिएगा। और इसकी चौड़ाई है वो है ग्यारह इंच। और यहाँ पे इस तरीके से मैंने यहाँ पे कट करके रखा हुआ है दो पार्ट। और इसे मैंने सात सात इंच का कट किया हुआ है दोनों तरफ से। ये देखिएगा सात सात इंच पे दोनों गोले कट करके रेडी किया हुआ है। ये देखिए अब मैं क्या करूँगी, इस तरीके से दोनों को मिलाते हुए सेंटर में अच्छी तरीके से इस तरीके से कर लेना है। और यहाँ पे डबल सिलाई कर लूँगी मैं। बहुत ईजी तरीके से लंच बैग बन करके रेडी हो जाता है। आप अपने पहले टिफ़िन का नाप लीजिएगा, उस हिसाब से इसको कट कीजिएगा। तो देखिए इस तरीके से मैंने सिलाई करके रेडी कर लिया है। तो ये देखिए इस तरीके से बन करके रेडी हुआ है। तो ये देखिए इसे मैं यहाँ से इस तरीके से रखते हुए गोलाई में और सब में सिलाई कर दूंगी इस तरीके से। देखिए सब में डबल सिलाई कर देना है इस तरीके से। तो चलिए देखिए मैंने यहाँ पर सिलाई करके रेडी कर लिया है, डबल सिलाई की हुई है। ये देखिए इस तरीके से रेडी हो गया है। तो मैं यहाँ से दो इंच पे एक निशान और लगाऊंगी और आपको भी इसी तरीके से लगा लेना है दो इंच पर। देखिए इस तरीके से। दो दो इंच पे इस तरीके से नापते हुए टिक लगा लेना है और इसको इस तरीके से एक लाइन खींच देनी है। ये देखिए, और अब मैं इसे कट कर दूंगी।
तो देखिए इसे मैंने कट कर दिया है। आपको भी सेम इसी तरीके से करते जाना है। और इसे मैं इसमें जैसे मैंने अभी बताया था वैसे उसी हिसाब से मैं इसे गोलाई में सिलाई कर लूँगी डबल। तो चलिए मैं पहले सिलाई करती हूँ। ये देखिए तो यहाँ पे मैंने एक दस इंच की यहाँ पे एक पट्टी और कट की हुई है और सिल करके। तो यहाँ पे मैं सिलाई कर लूँगी पहले और फिर से इसी तरीके से रखते हुए इधर भी दोनों साइड में सिलाई कर लूँगी। ये जो है हमारा पकड़ने का हो गया हाथ पर, जो हाथ से पकड़ते हैं इसलिए। तो देखिए इसे मैंने रेडी कर लिया है सिल करके। ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए हाथ में पकड़ने के लिए ये हमारा रेडी हो गया इस तरीके से। ये देखिए इस तरीके से अब मैं इसे इस तरीके से रखूँगी और इंची टाइप से नापूँगी इसकी लेंथ। तो इसकी लेंथ है आठ इंच, तो इसका डबल करेंगे तो सोलह हुआ। तो एक इंच एक्स्ट्रा लेते हुए सत्रह इंच की हमें एक चेन कट करनी है जो मैंने पहले से रेडी की हुई है। तो देखिए सत्रह इंच की रेडी की थी मैंने, एक इंच एक्स्ट्रा सिलाई के लिए। तो इसे इस तरीके से रखते हुए यहाँ पे मैं डबल सिलाई कर लूँगी चेन पर। देखिए नाप करके चौक से निशान लगा लेना है, उसके बाद में सिलाई कर लेनी है। ये देखिए जितना एक्स्ट्रा है वहीं पे हमें एक निशान लगा लेना है और उसे सिलाई कर लेनी है वहीं से।
ये देखिए चौक से निशान कर लिया है। इसी तरीके से कर लेना है और इस पर डबल सिलाई कर देनी है। ये मैंने अलग कलर का धागा लिया हुआ है, जिससे कि आपको अच्छी तरीके से दिखे इसलिए। तो देखिए ये जो जोंट है और ये चेन का जो जोंट है दोनों को मिला लेना है। दोनों का जोंट एक ही जगह आना चाहिए और इस तरीके से घुमाते जाना है और किनारे किनारे पर डब, डबल सिलाई लगा लेनी है सब पर। इसी तरीके से घुमाते जाना है और सिलाई कर लेनी है डबल। तो चलिए हम पहले सिलाई करते हैं।
तो ये देखिए मैंने यहाँ पे सिलाई करके रेडी कर लिया है। इस तरीके से देखिए आपको भी सेम तरीके से कर लेना है। और ये जो है अब हमें इस पे सिलाई कर लेना है। इसका ये जो जॉइंट है इसका भी जॉइंट दोनों को सेम मिला लेना है। ये देखिए और सिलाई कर लेनी है। तो देखिए मैंने यहाँ पे सिलाई कर ली है सेम तरीके से, ये देखिएगा। ये देखिए सिल करके रेडी कर लिया है मैंने। इसमें मैंने आटे की बोरी लगाई हुई है, आप चाहे तो इसमें फॉर्म वगैरह आता है वो भी यूज कर सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से बहुत इजी तरीके से बन करके रेडी हो जाता है और बहुत ही लंच बैग आपको ऑफिस के लिए ले जाने के लिए, हाथ में पकड़ने के लिए या कंधे पर टांगने के लिए बहुत ही इजी तरीके से मैंने बताया हुआ है। ये देखिए मैंने बना करके रेडी किया हुआ है। ये जो हो गया हाथ में पकड़ने के लिए, ये देखिए। और इसमें मैंने ये डोरी लगाई हुई है, ये कंधे पे टांगने के लिए है। इसे आप इसे छोटा या बड़ा अपने हिसाब से बना सकते हैं। ये देखिएगा इसमें मैंने लगाया हुआ है। देखिए आप हाथ में पकड़ना चाहो हाथ में पकड़ सकते हो, कंधे पे टांगना चाहो कंधे पे टांग सकते हो। और आज का हमारा वीडियो आपको कैसा लगा सो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। उम्मीद करती हूँ आपको अच्छा लगा हुआ।